आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रशांत और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल examrays. दोस्तों आज के ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो पे मैं लेके आया हूँ वर्क असिस्टेंट के प्रिपरेशन के लिए मैथ के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम पे आ सकते हैं। सो प्लीज़ आप सब लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपकी प्रिपरेशन अच्छी हो सके। दोस्तों आप सभी लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। क्वेश्चन नंबर वन है, 300 मीटर के पुल को बनाने के लिए कितने खंभों की आवश्यकता होगी यदि प्रत्येक खंभों के बीच की दूरी 12.5 मीटर है। सपोज हमें एक पुल बनाना है जिसकी लंबाई क्वेश्चन पे कितनी बताई गई है, 300 मीटर है। ठीक है, यानी कि पुल की लंबाई कितनी है, 300 मीटर है। इस 300 मीटर के पुल को बनाने के लिए कितने खंभों की आवश्यकता होगी यदि प्रत्येक खंभों के बीच की दूरी कितनी है, 12.5 मीटर है। यानी कि इन दोनों खंभों के बीच की दूरी कितनी है, 12.5 मीटर है। तो क्वेश्चन पे हमें बताना है कि इस पुल को बनाने के लिए इस टाइप के कितने खंभे लगेंगे। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, चलिए इसे सॉल्व करते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो पुल की लंबाई दी गई है तो पुल की लंबाई कितनी है, 300 मीटर। ठीक है, अब इन दोनों खंभों के बीच की दूरी कितनी है, 12.5 मीटर। इन दोनों का आपस में भाग लगा के एक को जोड़ दिया जाता है। जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो आपको सिर्फ एक बात का याद रखना पड़ेगा, यहाँ पे सिर्फ एक को जोड़ना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे इसे सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा तीन सौ बटे बारह दशमलव पाँच बटे एक। तो आप सभी लोग इसे सॉल्व करें, तो आप सभी लोग जब इसे सॉल्व करेंगे तो इतना आ जाएगा तीन हज़ार बटे एक सौ पच्चीस प्लस एक। हमने जो यहाँ पे दशमलव था, दशमलव की जगह हमने यहाँ पे क्या कर दिया, जीरो कर दिया। तो आप सभी लोग इसे काटे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, पच्चीस एकम पच्चीस, पाँच बचा, पच्चीस दूनी पचास, और यहाँ पे कितना बचा, शून्य बचा। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस और पाँच को बीस, चौबीस प्लस एक, तो यहाँ पे आ जाएगा चौबीस प्लस एक, तो कितना आ जाएगा आंसर, पच्चीस आ जाएगा। यानी कि तीन सौ मीटर के पुल को बनाने के लिए पच्चीस खंभों की आवश्यकता होगी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। I hope आप सभी लोग इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। यदि आपको इस क्वेश्चन पे ज़रा सा भी डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक भाग के प्रश्न में एक विद्यार्थी ने छत्तीस के बदले तिरसठ को भाजक के रूप में ले लेता है तो उसका उत्तर चौबीस आता है, तो सही उत्तर कितना होना चाहिए हमें ज्ञात करना है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, चलिए इसे सॉल्व करते हैं। तो मेरा आप सभी लोग से सबसे पहले क्वेश्चन यह है कि जिस संख्या में भाग दिया जाता है उसे क्या कहते हैं। तो आप सब लोग का सीधा सा जवाब रहेगा, जिस संख्या में भाग दिया जाता है उसे कहते हैं भाज्य।
ठीक है, तो हमने मान लिया कि भाज्य x है। अब क्वेश्चन पे बोला है कि एक विद्यार्थी को छत्तीस से भाग देना चाहिए, लेकिन उसने गलती से किससे भाग दे दिया, तिरसठ से भाग दे दिया। तो उसका उत्तर कितना आता था, चौबीस आता था। यानी कि इस संख्या में उसको छत्तीस भाग देना चाहिए, लेकिन उसने किससे भाग दे दिया, तिरसठ से भाग दे दिया। तो उसका उत्तर कितना आ रहा था, चौबीस आ रहा था। तो हमें क्या करना है, सही आंसर का पता लगाना है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे सही उत्तर के लिए आप सभी लोग क्या करें, यहाँ पे तिर्यक गुणा करा दें। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, x बराबर तिरसठ इंटू चौबीस। ठीक है, इतना आ गया। अब इसके बाद क्या करना है, सही उत्तर के लिए हम क्या करेंगे, जो पहले वाली संख्या है मतलब छत्तीस है ना, यहाँ पे इस छत्तीस का यहाँ पे हम भाग लगा देंगे तो आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्या करना है, यहाँ पे छत्तीस का भाग लगा देना है। तो आप सभी लोग इसे सॉल्व करें। तो हम यहाँ पे बारह से काट दें तो कितना आ जाएगा, बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस, और यहाँ पे कितना आ जाएगा तीन एकम तीन, और यहाँ पे कितना आ जाएगा इक्कीस। अब इक्कीस और दो का आपस में गुणा हो जाएगा तो कितना आ जाएगा, बयालीस आ जाएगा। यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। ठीक है, चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि चीनी की कीमत में दस प्रतिशत की कमी होती है तो ग्यारह सौ सोलह रुपये में एक गृहिणी छः दशमलव दो किलोग्राम चीनी अधिक खरीद सकती है, तो चीनी का प्रति किलोग्राम कितना नुकसान होगा हमें ज्ञात करना है। चलिए तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। दोस्तों यह क्वेश्चन एग्जाम पे काफ़ी बार पूछा गया है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हम यहाँ पे कैसे इसे सॉल्व करेंगे आप सभी लोग ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे क्या बोला है, ग्यारह सौ सोलह रुपये में छः दशमलव दो किलोग्राम चीनी अधिक खरीद सकती है यदि चीनी की कीमत में दस प्रतिशत की कमी आती है। तो सिंपली बस यहीं से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। हम यहाँ पे क्या करेंगे, ग्यारह सौ सोलह में हम छः दशमलव दो किलोग्राम का भाग लगा देंगे और यहाँ पे कितने प्रतिशत की कमी हुई है, दस प्रतिशत की कमी हुई, तो यहाँ पे हमने दस का गुणा करा दिया। तो यदि हम दशमलव यहाँ पे हटाएंगे तो कितना आ जाएगा, ग्यारह सौ सोलह इंटू दस बटे बासठ इंटू दस। तो यहाँ पे से दस से दस कट गया तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा ग्यारह सौ सोलह बटे बासठ। यदि हम ग्यारह सौ सोलह में बासठ का भाग दे देंगे तो अठारह इसका राइट आंसर कहला जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहा। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ घोड़ों और उतनी ही संख्या में आदमी कहीं जा रहे हैं। आदमियों में आधे घोड़ों के स्वामी अपने घोड़े के पीठ पर सवार हैं और शेष घोड़ों को आगे से पकड़कर चल रहे हैं। यदि भूमि पर चलने वाले कदमों की संख्या x हो तो उनमें कितने घोड़े हैं हमें ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हमने मान लिया कि उसमें हमने मान लिया कि उसमें कितने घोड़े हैं, x घोड़े हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे हमने घोड़े की संख्या को क्या माना है, घोड़े की संख्या को हमने माना है एक्स, ठीक है। इसी तरह हम यहाँ पे लिख देते हैं आदमियों की संख्या, तो हमने आदमियों की संख्या को भी हमने मान लिया है एक्स है, ठीक है। अब क्वेश्चन पे क्या बोला है, भूमि पर चलने वाले कदमों की संख्या। क्वेश्चन पे यह बोला ना, भूमि पर चलने वाले कदमों की संख्या। तो भूमि पर किसके किसके कदम रहेंगे, घोड़े के भी रहेंगे और आदमी के भी रहेंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे घोड़ों के पैरों की संख्या संख्या प्लस आदमियों के पैरों की संख्या। टोटल मिला के क्वेश्चन पे कितने बताए गए हैं, सौ है। क्वेश्चन पे यही बोलना है ना, भूमि पर चलने वाले कदमों की संख्या कितनी है, सौ है। यानी कि घोड़े के पैरों की संख्या और आदमी के पैरों की संख्या कितनी है, सौ है। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, आप सभी लोग बताएं घोड़े के कितने पैर होते हैं। तो आप सभी लोग को जवाब रहेगा कि घोड़े के कितने पैर होते हैं, चार पैर होते हैं, ठीक है। और घोड़े की संख्या को हमने क्या माना था, एक्स मांगा, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, फोर एक्स। इसी प्रकार से आप सभी लोग बताएं आदमी के कितने पैर होते हैं, दो पैर होते हैं, तो हम यहाँ पे दो लिखेंगे, ठीक है। अब क्वेश्चन पे क्या बोल रहे हैं, आदमियों में आधे घोड़े के स्वामी अपने पीठ पर सवार हैं और शेष घोड़े को आगे ले जा रहे हैं। तो यहाँ पे उसका आदमियों का आधा कितना हो जाएगा, आदमियों की संख्या को हमने क्या माना था, एक्स माना था, उसका आधा कितना होगा, एक्स बाई टू, ठीक है। I hope आप सभी लोग को इतनी इक्वेशन आप सभी लोग को समझ आ गई होगी। चलिए तो फिर इसे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, four x plus two into two into x बटे दो बराबर सौ। तो इसे हम सॉल्व करते हैं तो कितना आ जाएगा, दो से दो तो यहाँ पे कट जाएगा, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, फोर एक्स प्लस एक्स बराबर सौ। यदि हम फोर एक्स में एक्स को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, फाइव एक्स आ जाएगा। फाइव एक्स बराबर कितना आ गया, हंड्रेड आ गया। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ट्वेंटी आ जाएगी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। उनमें से कितने घोड़े हैं, बीस घोड़े हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहा। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति ने दो वॉशिंग मशीन में से प्रत्येक को छः हज़ार रुपये में बेचा। इनमें से एक पर दस प्रतिशत का लाभ हुआ और दूसरे पर दस प्रतिशत की हानि हुई, तो पूरे सौदे में उसे क्या प्राप्त हुआ हमें ज्ञात करना है। दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन को मैंने ऑलरेडी आपके साथ डिस्कस किया था। I hope आप सभी लोग से यह क्वेश्चन बनता होगा। चलिए तो फिर इसे सॉल्व करते हैं। दोस्तों जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो आप सभी लोग एक बात याद रखिएगा, इस टाइप के क्वेश्चन पे हमेशा हानि होती है, ठीक है। जहाँ पे एक बार लाभ होता है और दूस-, दूसरी बार हानि होती है, यहाँ पे हमेशा हानि होती है। और उसके लिए एक फार्मूला रहता है, फार्मूला आप सब लोग याद कर लीजिएगा। तो फार्मूला क्या रहेगा, हानि प्रतिशत बराबर उभयनिष्ठ लाभ या हानि, उभयनिष्ठ लाभ या हानि और इसका हो, होल स्क्वायर रहता है, ठीक है। उभयनिष्ठ लाभ व हानि का होल स्क्वायर बटे सौ, ठीक है। I hope आप सभी लोग इतना समझ गए होंगे फॉर्मूले पे। तो आप सभी लोग सोच रहे होंगे यहाँ पे उभयनिष्ठ लाभ व हानि हम क्या लिखेंगे, तो यहाँ पे क्या है दस और यहाँ पे भी दस है, यानी कि दोनों की वैल्यू सेम है, इसलिए हमने यहाँ पे लिखा है उभयनिष्ठ लाभ व हानि। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, तो हम यहाँ पे लिखेंगे हानि प्रतिशत बराबर, तो हम दस का स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा आप सभी लोग बताएंगे। तो आप सभी लोग का जवाब रहेगा दस का हम स्क्वायर करेंगे तो सौ आ जाएगा, और सौ में यदि हम सौ का भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा, यानी कि उसे एक प्रतिशत की हानि हुई। कौन से ऑप्शन पे दिया है, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर रहा। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि दस आदमी साठ घरों को एक सौ बीस दिन में पेंट करें तो पाँच आदमी तीस घरों को कितने दिन में पेंट करेंगे। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, I hope आप सभी लोगों से यह क्वेश्चन आता होगा। दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैंने आपको एक फार्मूला बताया था, बस उसी फार्मूले का यूज करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो फार्मूला मैंने आपको क्या बताया था, एम इंटू डी बटे डब्लू। आप सब लोग सोच रहे होंगे यहाँ पे एम डी और डब्लू का मतलब क्या होता है। तो एम का मतलब क्या होता है, मैन या फिर ह्यूमन भी हो सकता है। यदि यहाँ पे पूछ लेता दस महिलाएं तो यहाँ पे वुमेन हो जाता है, ठीक है। तो एम का मतलब क्या होगा, मैन या वुमेन। डी का मतलब क्या होगा, डेज यानी कि दिन, और डब्ल्यू का मतलब क्या होगा, वर्क, वर्क का मतलब क्या होगा, काम, ठीक है। तो बस इसी सीक्वेंस पे अपने को सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन पे क्या बोला है, दस आदमी साठ घरों को एक सौ बीस दिन में पेंट करना है। तो यदि हम यहाँ पे एम लिख दिए, डेज कितने हैं, एक सौ बीस दिन है, और यहाँ पे कितने घर को पूरा कर रहा है यानी कि काम कितना है, साठ है, तो हमने यहाँ पे लिख दिया साठ। अब उसी सीक्वेंस पे क्वेश्चन पे क्या बोला है, पांच आदमी तीस घर को कितने दिन में पेंट करेंगे, यानी हमें कि यहाँ पे दिनों की संख्या को ज्ञात करना है। तो हमने मान लिया कि एक्स दिन में पूरा करेंगे, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, पाँच इंटू कितने दिन को माना हमने, एक्स दिन हमने माना है, और कितने घर को पूरा करना है, तीस घर को पेंट करना है। तो आप सभी लोग बताएं इसे कैसे सॉल्व करेंगे। अब बस आपको सिंपल यहाँ पे इसे सॉल्व कर देना है। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, तीस एकम तीस, तीस दूनी साठ, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, दो एकम दो और दो पंचे दस। पाँच से पाँच यहाँ पे कट गया, तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, एक्स की वैल्यू यहाँ पे आ गई एक सौ बीस दिन, यानी कि पाँच आदमी तीस घर को एक सौ बीस दिन में पूरा करेंगे। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थान ए पर एक सिपाही खड़ा था, उससे 500 मीटर की दूरी पर स्थान बी पर एक चोर उसे देखता है और आगे की तरफ 15 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भागता है। उसी क्षण एक सिपाही 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पीछा करता है। तो बताइए चोर को वह सिपाही कितने समय में पकड़ लेगा? बहुत ही इजी क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन पे हमें क्या ज्ञात करना है, समय को ज्ञात करना है। तो आप सभी लोग बताएं समय का फॉर्मूला क्या होता है। तो आप सभी लोग का सीधा सा जवाब रहेगा, समय का फॉर्मूला रहता है दूरी बटे चाल। तो आप सभी लोग सोच रहे होंगे यहाँ पे दूरी कितनी है, तो यहाँ पे क्या बोला है, 500 मीटर की दूरी पर स्थान बी पर एक चोर उसे देखता है। तो यहाँ पे दूरी कितनी आ गई, 500 मीटर, और यहाँ पे चाल कितनी कितनी हो गई, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, जो भी बड़ी चाल है, तो यहाँ पे बड़ी चाल कितनी है, सिपाही की चाल है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे सिपाही की चाल माइनस चोर की चाल। ठीक है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, सिपाही की चाल माइनस चोर की चाल। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, समय बराबर, समय बराबर कितना आ जाएगा, 500 मीटर बटे सिपाही की चाल कितनी थी, 20 थी, और चोर की चाल कितनी है, 15 किलोमीटर प्रति घंटा है। यदि हम इन दोनों की चाल को आपस में घटा देते हैं तो कितने आ जाता है, 500 मीटर बटे 5। दोस्तों आप सब लोग देखेंगे यहाँ पे सब कुछ किलोमीटर प्रति घंटे पे है। ठीक है, यहाँ पे 15 किलोमीटर प्रति घंटे पे है, 20 किलोमीटर प्रति घंटे पे, लेकिन यहाँ पे 500 मीटर दिया गया है। तो हम क्या करते हैं, जो 500 मीटर है इसको हम किलोमीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं। जब हम इसे किलोमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा समय बराबर zero point five double zero kilometre बटे पाँच। दोस्तों हम क्या करते हैं, अब दशमलव को हटा देते हैं, तो कितना आ जाएगा, 500 बटे पाँच इंटू एक हज़ार आ जाएगा। ठीक है, दशमलव के बाद कितने जीरो हैं, कितने अंक हैं, 3 अंक है, तो यहाँ पे 1000 आ जाएगा। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा 100। अब दो जीरो से दो जीरो यहाँ पे काट देते हैं, दो जीरो से दो जीरो यहाँ पे काट देते हैं, तो समय कितना आ गया, एक बटे दस। तो यहाँ पे समय कितना आ गया, समय आ गया एक बटे दस, यानी कि जीरो पॉइंट वन घंटा। कौन से ऑप्शन पे है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा।
दोस्तों मेरे टेलीग्राम ग्रुप का नाम है examrays. आप सभी लोग टेलीग्राम पे जाके examrays नाम डालकर सर्च करके ज्वाइन हो सकते हैं। यहाँ पे मैं डेली क्विजेस कराता हूँ और पीडीएफ इसी पे अपलोड करता हूँ जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो प्लीज़ जाइए और इस ग्रुप से ज्वाइन हो जाइए, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों मेरी इंस्टाग्राम आईडी का नाम है examrays. आप सभी लोग इंस्टाग्राम पे जाके examrays नाम डालकर सर्च कर लीजिएगा और इसे फॉलो कर लीजिएगा। यहाँ पे मैं डेली करंट अफेयर के क्वेश्चन को कंप्लीट कराता हूँ जो एग्जाम पे आ सकते हैं। आप सभी लोग देख सकते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहते हैं करंट अफेयर के, जिसे मैं इस आईडी पे अपलोड करता हूँ। सो प्लीज़ आप इसे फॉलो कर लीजिए ताकि आपकी तैयारी बेहतर हो सके।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक रुपये पचास पैसे तथा पच्चीस पैसे के तीन सौ अठतीस सिक्कों का मूल्य क्रमशः तेरह अनुपात ग्यारह अनुपात सात है। इनमें से पचास पैसे के कितने सिक्के हैं हमें ज्ञात करना है। चलिए तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे मान लेते हैं, हम यहाँ पे लिखेंगे माना एक रुपये पचास पैसे तथा पच्चीस पैसे के सिक्कों का मूल्य का मूल्य क्रमशः कितना कितना है, तेरह एक्स, ग्यारह एक्स और सात एक्स है, ठीक है ना। अनुपात तो यही दिया है ना, तेरह, ग्यारह और सात है। तो हमने मान लिया कि एक रुपये के सिक्कों का मूल्य कितना है, तेरह एक्स है, पचास पैसे के सिक्कों का मूल्य कितना है, सात एक्स है, और पच्चीस पैसे के सिक्कों का मूल्य है सात एक्स है। I hope आप सभी लोग इतना समझ गए होंगे। अब हम क्या करते हैं, एक रुपये पचास पैसे तथा पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या को ज्ञात करते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे, हम यहाँ पे लिखेंगे एक रुपये के सिक्कों की संख्या। दोस्तों अभी हमने जो निकाला था वह सिक्कों का मूल्य था, लेकिन हम यहाँ पे क्या निकाल रहे हैं, सिक्कों की संख्या निकाल रहे हैं। तो एक रुपये के सिक्कों की संख्या कितनी आ जाएगी, तेरह एक्स आ जाएगी, क्योंकि एक रुपये जो है तो रुपये में कन्वर्ट है, इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, एक रुपये के सिक्कों की संख्या कितनी हो गई, तेरह एक्स हो गई। अब यहाँ पे हम पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी आ जाएगी, आप सभी लोग बताएं। पचास पैसे के सिक्कों की संख्या, तो आप सभी लोग बताएंगे कि पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी आ जाएगी। तो आप सभी लोग सबसे पहले ये बताएं कि जैसे यहाँ पे हमने यहाँ पे लिख दिया पचास पैसा और यहाँ पे हम लिख दिया एक रुपये। आप सभी लोग को बताना है कि पचास पैसे में किस संख्या का गुणा कराया जाए कि वह एक रुपये बन जाए। एक रुपये यानी कि सौ पैसा, ठीक है। तो आप सभी लोग को सीधा से जवाब रहेगा, यदि हम पचास पैसे में दो का गुणा करा देते हैं तो एक रुपये में कन्वर्ट हो जाता है। तो अभी हमने निकाला था पचास पैसे के सिक्कों का मूल्य कितना था, ग्यारह एक्स था। यदि हम इसमें दो का गुणा करा देंगे तो यह रुपये में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, बाईस एक्स आ जाएगा। इसी टाइप से पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या, पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी आ जाएगी, पच्चीस पैसे के सिक्कों का मूल्य कितना था, सेवन एक्स था। ठीक है तो, तो अब आप सभी लोग फिर से बताएंगे, जैसे यहाँ पे हमने लिख दिया पच्चीस पैसा और इसे हमें रुपए में कन्वर्ट करना है, तो हम पच्चीस पैसे में किस संख्या का गुणा कराएं कि यह एक रुपये बन जाए। तो आप सभी लोग का सीधा सा जवाब रहेगा, यदि हम पच्चीस पैसे में चार का गुणा करा देते हैं तो वह एक रुपये में कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सात इंटू सात एक्स इंटू चार, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा अट्ठाईस एक्स। ठीक है, तो एक रुपये के सिक्कों की संख्या कितनी आ गई, तेरह एक्स आ गई। पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी आ गई, बाईस एक्स आ गई। और पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी आ गई, अट्ठाईस एक्स आ गई। अब क्वेश्चन पे इन सब इन सिक्कों की वैल्यू कितनी बताई गई है, तीन सौ अठहत्तर। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, तेरह एक्स प्लस बाईस एक्स और यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, अट्ठाईस एक्स बराबर तीन सौ अठहत्तर। आप सभी लोग सोच रहे होंगे यहाँ पे तेरह, बाईस और अट्ठाईस कैसे लिखा, तो हमने बताया था एक रुपये के सिक्कों की संख्या है या पचास पैसों के सिक्कों की संख्या है, और जो ये है तो पच्चीस पैसों के सिक्कों की संख्या है। और क्वेश्चन पे इन सभी की वैल्यू कितनी बताई गई है, तीन सौ अठहत्तर बताई गई है। तो आप सब लोग इन्हें जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, साठ एक्स बराबर तीन सौ अठहत्तर। तो आप सभी लोग बताएं एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी तीन सौ अठहत्तर बटे तिरसठ। तो तीन सौ अठहत्तर में यदि हम जब हम तिरसठ का भाग दे देते हैं तो कितना आ जाता है, छः आ जाता है। आप सब लोग इसे भाग दे दीजिएगा तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स की वैल्यू आ जाएगी छः। क्वेश्चन पे हमें क्या बोला है, पचास पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करना है। और बताया था क्वेश्चन पे मैंने क्या बताया था, पचास पैसे के सिक्कों की संख्या कितनी थी, पचास पैसे के सिक्कों की संख्या, पचास पैसे के सिक्कों की संख्या मैंने आपको बताया था बाईस एक्स थी। ठीक है ना, तो बाईस इंटू छः, बाईस में यदि हम छः का गुणा करा देते हैं तो कितना आ जाता है, एक सौ बत्तीस आ जाता है। कौन से ऑप्शन पे है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी टंकी को एक विद्युत पंप तीन घंटे में भर सकता है, परंतु टंकी में छेद होने के कारण इसे भरने में साढ़े तीन घंटे लगते हैं। तो बताइए भरी टंकी का सारा जल इस छेद से निकलने में कितना समय लगेगा। चलिए तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे साढ़े तीन घंटे लिखा हुआ है, तो साढ़े तीन घंटे को हम किस टाइप से लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे साढ़े तीन घंटे लिखे हैं, साढ़े तीन घंटे को हम किस किस टाइप से लिख सकते हैं, तो साढ़े तीन घंटे को हम लिख सकते हैं तीन सही एक बटे दो, और तीन सही एक बटे दो को हम क्या लिखेंगे, सात बटे दो घंटे। ठीक है, I hope आप सभी लोग इतना समझ गए होंगे। अब हम यहाँ पे कैसे इसे सॉल्व करेंगे, ध्यान से देखिएगा। पंप द्वारा पंप द्वारा एक घंटे में भरा गया भाग। हमने यहाँ पे क्या लिखा है, पंप द्वारा एक घंटे में भरा गया भाग। एक घंटे में कितना पानी भरा जाता है, यहाँ पे टोटल कितने घंटे में भर रहा है, तीन घंटे में भर रहा है। तो एक घंटे में कितना भरेगा, एक बटे तीन भाग। ठीक है, अब इसी टाइप से हम क्या लिखेंगे, पंप प्लस छेद होने के कारण एक घंटे में भरा गया भाग। तो पंप प्लस छेद होने के कारण एक घंटे में भरा गया भाग कितना होगा, साढ़े तीन घंटे लगता है। और साढ़े तीन घंटे को हम क्या लिख सकते थे, अभी हमने बताया था सात बटे दो लिख सकते हैं। ठीक है, तो इसका अपोजिट आएगा तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, दो बटे सात भाग। I hope आप सभी लोग इतना समझ गए होंगे। अब हम यहाँ पे लिखेंगे कि छेद होने के कारण, छेद होने के कारण निकासी भाग, यानी कि हमने यहाँ पे क्या लिख दिया, छेद होने के कारण एक घंटे में टंकी से कितना पानी निकल जाता है। तो इसे कैसे निकालेंगे, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक बटे तीन माइनस दो बटे सात कर देंगे, क्योंकि हमने, क्योंकि एक घंटे में कितना पानी भर रही है विद्युत पंप, एक बटे तीन भर रही थी, और टंकी में छेद होने के कारण कितना समय लग रहा था, दो बटे सात लग रहा था, अभी मैंने निकाल के बताया था। तो यदि हम इसका एलसीएम लेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, इक्कीस आ जाएगा, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा, यहाँ पे कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा, यानी कि एक बटे इक्कीस आ जाएगा। ठीक है, छेद होने के कारण निकासी भाग कितना आ जाएगा, एक बटे इक्कीस आ जाएगा। तो अभी हमने निकाला था टंकी में छेद होने के कारण एक घंटे का निकासी कार्य। तो निकासी कार्य कितना आया था, निकासी कार्य या भाग भी लिख सकते हैं, तो कितना आ गया था, एक बटे इक्कीस आया था, इतना ही आया था ना, एक बटे इक्कीस आया था। तो हमें बताना है भारी टंकी का सारा जल छेद से निकलने में कितना समय लेगा। आप सभी लोग बताएं, कार्य और समय एक दूसरे के अपोजिट होते हैं ना, तो यहाँ पे कार्य आया है एक बटे इक्कीस, तो समय कितना आ जाएगा, समय आ जाएगा इक्कीस घंटे आ जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे भारी टंकी का सारा जल छेद द्वारा निकलने में इक्कीस घंटे का समय लगेगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। I hope आप सभी लोग इस क्वेश्चन को अच्छी तरह समझ गए होंगे। यदि आपको इस क्वेश्चन पे ज़रा सा भी डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधारण ब्याज की किस वार्षिक दर पर किसी धन का दस वर्षों का ब्याज दो बटे पाँच होगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या लिखते हैं, हमने मान लिया कि वह मूलधन एक्स है। ठीक है, तो ब्याज कितनी हो जाएगी, तो ब्याज हो जाएगी दो बटे पाँच एक्स हो जाएगी। क्वेश्चन पे तो यही बोला गया है कि जो मूलधन है ब्याज का दो बटे पाँच गुना है। तो हमें यहाँ पे क्या ज्ञात करना है, हमें यहाँ पे दर को ज्ञात करना है और समय तो यहाँ पे दिया ही है। समय कितना दिया है, दस वर्ष दिया है। आप सभी लोग बताएं दर का फॉर्मूला क्या होता है, तो आप सभी लोग बताएंगे कि दर का फॉर्मूला होता है ब्याज इंटू सौ बटे मूलधन इंटू समय, यही होता है ना। तो बस इसी फॉर्मूले में आप सब लोग वैल्यू रख दीजिए, आंसर आ जाएगा। तो ब्याज कितनी है, ब्याज है दो बटे पाँच एक्स इंटू सौ बटे मूलधन कितना था, एक्स था, और समय कितना था, समय था दस वर्ष था। तो एक जीरो से एक जीरो यहाँ पे एक कट गया, एक्स से एक्स ये कट गया, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा दो बटे पाँच इंटू दस और यहाँ पे एक रहेगा। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, और दो और दो का आपस में गुणा हो जाएगा तो कितना आ जाएगा चार, यानी कि दर कितनी आ जाएगी, दर आ जाएगी चार प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आयत का क्षेत्रफल दो सौ बावन वर्ग सेंटीमीटर है, इसकी लंबाई व चौड़ाई का अनुपात कितना है, नौ अनुपात सात है, तो इसकी परिमिति कितनी होगी हमें ज्ञात करना है। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। हमने मान लिया कि माना आयत की लंबाई कितनी है, नौ एक्स है और चौड़ाई कितनी है, सात एक्स है। आप सभी लोग आयत का क्षेत्रफल बताएं, आयत का क्षेत्रफल, तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई इंटू चौड़ाई होता है। तो लंबाई यहाँ पे कितनी है, नौ एक्स है और चौड़ाई कितनी है, सात एक्स है। और आयत का क्षेत्रफल क्वेश्चन पे कितना दिया गया है, दो सौ बावन सेंटीमीटर। तो नौ और सात का आपस में गुणा करा देंगे तो कितना आ जाएगा, नौ सात तिरसठ एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे कितना रहेगा, दो सौ बावन तो रहेगा ही। तो आप सभी लोग दो सौ बावन में जब तिरसठ का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, तो जब आप दो सौ बावन में तिरसठ का भाग दे देंगे तो कितना आएगा, आप सभी लोग बताएं। तो जब आप दो सौ बावन में तिरसठ का भाग देंगे तो चार आ जाएगा और यहाँ पे एक्स स्क्वायर रहेगा, तो एक्स बराबर अंडर रूट चार, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, दो आ जाएगी। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, दो आ गई। तो आप सभी लोग बताएं आयत की लंबाई कितनी हो जाएगी, आयत की लंबाई हो जाएगी नौ इंटू दो बराबर अठारह, और चौड़ाई कितनी आ जाएगी, चौड़ाई आ जाएगी सात इंटू दो बराबर चौदह। ठीक है, आयत की लंबाई कितनी आ गई, अठारह सेंटीमीटर, और चौड़ाई आ जाएगी चौदह सेंटीमीटर आ जाएगी। अब हमें क्या करना है, आयत की परिमिति यानी कि परिमाप निकालना है। तो आप सभी लोग बताएं आयत का परिमाप क्या होता है। तो आयत का परिमाप होता है दो इन, दो इंटू लंबाई धन चौड़ाई होता है, यही होता है ना, आयत का परिमाप बराबर दो इंटू लंबाई धन चौड़ाई। तो यहाँ पे हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, दो इंटू लंबाई कितनी है अठारह और चौड़ाई कितनी है चौदह है। तो आप सब लोग इन्हें जोड़ दीजिए तो कितना आ जाएगा अठारह और चौदह को आपस में जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा बत्तीस आ जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे आयत का परिमाप, आयत का परिमाप बराबर दो इंटू अठारह और चौदह को आपस में जोड़ें तो कितना आ गया था, बत्तीस आ गया था। और दो में यदि बत्तीस का गुणा कराएंगे तो कितना आ जाएगा, चौंसठ आ जाएगा। यानी कि जो आयत की परिमिति है कितनी है, चौंसठ सेंटीमीटर है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। I hope आप सभी लोग इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे बताना है कि टेन पैंतालीस अंश का मान कितना होता है। आप सभी लोग सोचें और इसके आंसर को बताएं। तो बहुत ही ईजी है, टेन पैंतालीस अंश का मान होता है एक के बराबर। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। यदि मैं यहाँ पे पूछ लेता टेन सिक्सटी की वैल्यू कितनी होती है, तो इसका आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस मिलियन किसके बराबर होता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। मैंने आपको बताया था दस लाख किसके बराबर होता है, दस लाख होता है एक मिलियन के बराबर। ठीक है, उसी टाइप से एक दस मिलियन किसके बराबर होगा, एक करोड़ के बराबर होगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है? आप सभी लोग सोचें और इसके आंसर को बताएं। तो बहुत ही सिंपल है, किसी चतुर्भुज के चारों कोणों का योग होता है तीन सौ साठ अंश। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। दोस्तों आप सभी लोग बताएंगे कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है। इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरुण और दीपक की वर्तमान आयु में चौदह वर्ष का अंतर है। सात वर्ष पहले इनकी आयु का अनुपात कितना था, पाँच अनुपात सात था। तो दीपक की वर्तमान आयु क्या होगी हमें ज्ञात करना है। चलिए तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे, माना सात वर्ष पहले, हमने मान लिया कि सात वर्ष पहले अरुण की आयु क्या रही होगी, सात वर्ष पहले अरुण की आयु रही होगी फाइव एक्स। ठीक है, हमने मान लिया कि सात वर्ष पहले अरुण की आयु रही होगी फाइव एक्स। ठीक है, और दीपक की आयु क्या रही होगी, सात वर्ष पहले दीपक की आयु रही होगी सेवन एक्स। दोस्तों यहाँ पे सात वर्ष पहले की बात हो रही है, ठीक है, सात वर्ष पहले की बात हो रही है। तो आप सभी लोग बताएं वर्तमान में इसकी इनकी आयु क्या होगी। तो इनकी वर्तमान में आयु होगी, अरुण की क्या होगी, अरुण की होगी फाइव एक्स प्लस सेवन और दीपक की होगी seven x plus seven. I hope आप सभी लोग समझ गए होंगे। यहाँ पे क्वेश्चन पे क्या बोला था, सात वर्ष पहले इनकी आयु का अनुपात कितना था, पाँच अनुपात सात था। तो सबसे पहले हमने मान लिया कि माना सात वर्ष पहले अरुण की आयु रही होगी फाइव एक्स और दीपक की आयु रही होगी सेवन एक्स। ठीक है, ये सात वर्ष पहले की बात हुई है, तो वर्तमान में कितनी होगी, यदि हम सात वर्ष पहले की आयु में सात को जोड़ देते हैं तो वर्तमान आयु प्राप्त हो जाती है। तो अरुण की वर्तमान आयु क्या होगी, फाइव एक्स प्लस सेवन, और दीपक की वर्तमान आयु होगी सेवन एक्स प्लस सेवन। अब क्वेश्चन पे क्या बोला है, अरुण और दीपक की वर्तमान आयु में चौदह का अंतर है, यानी कि इन दोनों की आयु में चौदह का अंतर है। तो हम क्या करते हैं, दीपक की आयु से अरुण की आयु को घटा देते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, दीपक की वर्तमान आयु, दीपक की वर्तमान आयु माइनस अरुण की वर्तमान आयु, इनमें कितने का अंतर है, चौदह का अंतर है। तो दीपक की वर्तमान आयु क्या थी, सेवन एक्स प्लस सेवन, यहाँ पे माइनस लगा हुआ है, और अरुण अरुण की वर्तमान आयु क्या थी, फाइव एक्स प्लस सेवन, और यहाँ पे चौदह तो लिखा ही है। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा आप सभी लोग बताएं, तो यहाँ पे आ जाएगा seven x plus seven minus five x plus five x minus seven बराबर चौदह। ठीक है, तो इसमें जब इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा टू एक्स बराबर चौदह। ठीक है, जो सात सात है तो कैंसिल हो जाएंगे, तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स बराबर सात। ठीक है, यहाँ पे x की वैल्यू कितनी आ गई, सात आ गई। और हमें क्वेश्चन पे क्या बोला है, दीपक की वर्तमान आयु क्या होगी, तो हम यहाँ पे लिखेंगे दीपक की वर्तमान आयु। दीपक की वर्तमान आयु को हमने क्या माना था, दीपक की वर्तमान आयु को हमने माना था सेवन एक्स प्लस सेवन। ठीक है, और एक्स की वैल्यू यहाँ से हमें पता है, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, seven into seven plus seven. तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, सात सतन्य उनचास प्लस सात, तो उनचास में सात को हम जब जोड़ देते हैं तो कितना आएगा आप सभी लोग बताएं। तो सात में जब हम उनचास को जोड़ते हैं तो यहाँ पे आ जाता है छप्पन वर्ष। कौन से ऑप्शन पे है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा, यानी कि दीपक की वर्तमान आयु है छप्पन वर्ष।
दोस्तों यदि आपको इस वीडियो का पीडीएफ प्राप्त करना है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। मेरे टेलीग्राम ग्रुप का नाम है examrays, आप सब लोग देख सकते हैं। मेरे फेसबुक ग्रुप का नाम है examrays और मेरे इंस्टाग्राम आईडी का नाम है examrays. आप सब लोग इन प्लेटफॉर्म से जुड़ के इस वीडियो का पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं और इन सभी प्लेटफॉर्म पर मैं रेगुलर क्विजेस कराता हूं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों यदि आपको एग्जाम से रिलेटेड किसी भी तरह की प्रॉब्लम आती है तो आप हमसे इस मेल पे संपर्क कर सकते हैं। Thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।
दोस्तों अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ प्राप्त करना है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहां से जाके इस वीडियो का पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं।
दोस्तों हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनके प्रिपरेशन भी अच्छी हो सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए थैंक यू.